नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं दोस्तों, जहां पर एक एक करके दिन भर की सभी बड़ी खबरें आप तक पहुंचाएंगे। जहां पर दोस्तों जानेंगे कि बड़ी खबर आ रही है, बीजेपी विधायकों ने खुद ही कर दिया है शपथ नहीं लेने का ऐलान, मचा हड़कंप, मोदी शाह भी हैरान हो गए हैं। तो वहीं जानेंगे कि ईवीएम हैकर से कांपा चुनाव आयोग, नतीजों पर उठ रहे सवालों के बीच यहां पर चुनाव आयोग ने मिलने से किया मना। इसके साथ ही दोस्तों अगली खबर में बताएंगे कि सोनिया गांधी के जन्मदिन पर Rahul Gandhi से लेकर के पीएम मोदी और मल्लिकार्जुन खड़गे सब दे रहे हैं उनको बधाई। तो वहीं दोस्तों बताएंगे कि ईवीएम में कैसे हुई धांधली, खुल चुकी है पोल, मॉक पोल के वोट हटाए बिना ही वोटिंग हुई है, चुनाव आयोग ने गलती स्वीकारी है। मध्य प्रदेश से ताजा मामला सामने निकल के आया है। इसी प्रकार की तमाम बेहद बड़ी खबरें आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे दोस्तों। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी देश में निष्पक्ष मतदान के लिए बैलेट पेपर का समर्थन करते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर ही कीजिएगा, hashtag we support ballot paper. पहले जो खबर आ रही है बताते चलें, ईवीएम की गलतियां और निर्वाचन आयोग की मासूमियत देखिए दोस्तों कि मध्य प्रदेश से खबर आ रही है, मॉक पोल के बाद ईवीएम रीसेट करना ही पीठासीन अधिकारी को नहीं रहा याद। मतगणना में बड़ी चूक यहां पर सामने निकल के आई है, तीन जगहों पर वोटों की हेराफेरी की गई है। निर्वाचन अधिकारी बोले ये मानवीय भूल है। जी हां दोस्तों, बताते चले आप लोगों को, मध्य प्रदेश में हाल ही में हुए विधानसभा चुनाव की मतगणना में तीन स्थानों पर निर्वाचन में लगे कर्मचारियों की गंभीर चूक सामने निकल के आई है। बताते चलें आप लोगों को, मनासा, चित्रकूट व नीमच में ये मामले उजागर हुए हैं, जिनमें निर्वाचन कर्मचारी मॉक पोल के बाद ईवीएम को रीसेट करना ही भूल गए। इसके चलते अब इन मतदान केंद्रों पर मतदाताओं ने किसे वोट दिया ये कभी भी पता नहीं चल सकेगा, क्योंकि उसमें पहले से ही वोट यहां पर सेट थे जिसको रीसेट नहीं किया गया। और वहीं सतना में भी वही गड़बड़ी सामने निकल के आई। चित्रकूट के चार केंद्रों में गड़बड़ झाला सामने निकल के आया है। कई मतदान केंद्रों के यहां पर मत ही नहीं गिने गए हैं, ये भी यहां पर मानवीय चूक बता रहा है चुनाव आयोग। देख सकते हैं कि देश का चुनाव आयोग कितना मासूम बन रहा है, इतने बड़े स्तर पर गड़बड़ी हो रही है और कोई भी कार्रवाई नहीं की जा रही है। गोदी मीडिया खबर दिखाने को तैयार नहीं है। अब आप लोग ही दोस्तों बताइए कि क्या ईवीएम पर अब भी भरोसा किया जा सकता है या नहीं। अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगली जो अपडेट आ रही है दोस्तों, बेहद ही चौंकाने वाली खबर सामने निकल के आ रही है। जी हां दोस्तों, बताते चलें कि अकबरुद्दीन ओवैसी बने प्रोटेम स्पीकर, तो वहीं भाजपा विधायकों ने किया इसका विरोध, कहा हम नहीं लेंगे शपथ।
तेलंगाना की राज्यपाल की ओर से नियुक्ति के बाद एआईएमआईएम के विधायक अकबरुद्दीन ओवैसी ने विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर के तौर पर आज शपथ ली है और वहीं अब वे यहाँ पर सभी नवनियुक्त विधायकों को शपथ दिलाएँगे और वहीं भाजपा ने ऐलान किया है कि उसके विधायक ओवैसी के सामने शपथ नहीं लेंगे और समारोह का यहाँ पर बहिष्कार कर दिया है बीजेपी के विधायकों ने। और वहीं गोदी मीडिया लगातार ये झूठ फैला रहा है कि कांग्रेस पार्टी ने ओवैसी को प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया है और बीजेपी IT cell भी यही दुष्प्रचार फैला रहा है, जबकि प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति यहाँ पर राज्यपाल करते हैं। ये यहाँ पर देख सकते हैं कि बड़ी खबर तेलंगाना से सामने निकल के आई है दोस्तों। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। सोनिया गांधी को तमाम दिग्गज नेता दे रहे हैं जन्मदिन की बधाई। कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे सोनिया गांधी से मिलने पहुँचे और खड़गे ने उनसे मुलाकात कर उनको जन्मदिन की बधाई और शुभकामनाएँ दी हैं। और वहीं Rahul Gandhi ने भी अपनी मां को यहां पर बधाई दी है। इसके साथ ही पीएम मोदी ने भी सोनिया गांधी को जन्मदिन की बधाई दी है। तमाम नेताओं की तरफ से यहां पर सोनिया गांधी को बधाई दी जा रही है जन्मदिन की और उनके स्वास्थ्य जीवन की कामना की जा रही है। दोस्तों, आप लोग भी सोनिया गांधी को जन्मदिन की बधाई कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दे सकते हैं। अगली जो खबर आ रही है उसकी तरफ बढ़ते हैं। ईवीएम हैकिंग करने वाले हरि प्रसाद, जिनसे चुनाव आयोग नहीं मिलना चाहता है, दिग्विजय सिंह ने खबर शेयर की है। जी हां दोस्तों, कांग्रेस के नेता दिग्विजय सिंह लगातार यहां पर ईवीएम पर प्रश्न चिन्ह खड़े कर रहे हैं और वहीं खबर आ रही है कि साल 2010 में हरि प्रसाद तब सुर्खियों में आए जब उन पर कथित तौर पर ईवीएम में छेड़छाड़ करने और ईवीएम चुराने के आरोप लगे और वहीं अब एक बार फिर से उनका नाम सामने निकल के आया है, क्योंकि देश में इस समय ईवीएम का मुद्दा गरमाया है। जनता मांग कर रही है कि बैलेट पेपर से चुनाव हो, ईवीएम से चुनाव निष्पक्ष नहीं होता है। और वहीं इन सबके बीच में बताते चलें, हरि प्रसाद कहते हैं कि किसी भी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण से छेड़छाड़ की जा सकती है, तो ईवीएम आखिर क्या चीज है, ये भी यहां पर हैक हो सकती है, ये यहां पर उनका कहना है। और वहीं जब वे यहां पर चुनाव आयोग के सामने पहुंचे थे कि सबूत देने की ईवीएम हैक हो सकती है। दरअसल दोस्तों बताते चलें, साल 2009 में चुनाव आयोग ने उनको ईवीएम हैक करने के लिए आमंत्रित किया था और वे अपना काम भी कर रहे थे, लेकिन चुनाव आयोग ने बीच में ही उनको रोक दिया और कहा कि आप ईवीएम हैक नहीं कर पाए। लेकिन यहां पर हरिप्रसाद ने कहा कि वे अपना काम पूरा कर रहे थे और चुनाव आयोग को ईवीएम हैक करके भी दिखाने जा रहे थे, लेकिन जैसे ही यहां पर काम अंतिम चरण में था, चुनाव आयोग ने तुरंत ही रोक दिया ताकि सच्चाई देश के सामने ना आ जाए। और अब यह खबर दोस्तों यहां पर सामने निकल के आई है। कांग्रेस के नेता दिग्विजय सिंह ने पूरे मामले को शेयर भी यहां पर किया है। अपनी राय भी दोस्तों जरूर बता सकते हैं पूरी खबर पर कि क्या चुनाव आयोग के ऊपर भी सवाल खड़े होने चाहिए या नहीं। एक और अपडेट जो आ रही है उसकी तरफ बढ़ते हैं।
Rahul Gandhi के निशाने पर आ चुकी है गोदी मीडिया। जी हाँ दोस्तों, हाल ही में पाँच राज्यों के अंदर चुनाव संपन्न हुआ। तीन राज्यों में बीजेपी की सरकार बनी, जिस पर कांग्रेस पार्टी का कहना है कि हमने ज़बरदस्त मुकाबला किया बीजेपी का, लेकिन बीजेपी के साथ में केंद्रीय एजेंसियाँ थी, चुनाव आयोग भी उसके साथ में, गोदी मीडिया भी उसके साथ में। और वहीं इस बीच Rahul Gandhi ने हुंकार भरी है गोदी मीडिया को लेकर के और कहा है कि आपके घर में भी एक भाजपाई बैठा है जो रोजाना आपका माइंड वॉश कर रहा है, इसका नाम है गोदी टीवी। जी हां दोस्तों, ये तंज कसा है गोदी मीडिया को लेकर के। अक्सर देखा गया है कि गोदी मीडिया लगातार बीजेपी के ही पक्ष में माहौल बनाता है। और वहीं तेलंगाना में मुख्यमंत्री का शपथ ग्रहण हो चुका है, लेकिन तीन राज्यों के अंदर जहां पर बीजेपी जीती वहां पर मुख्यमंत्री नहीं मिल पा रहा है जनता को। और वहीं गोदी मीडिया कोई भी सवाल खड़े नहीं कर रहा है, बल्कि इस पर बीजेपी की ही तारीफ कर रहा है। अब सवाल है कि अगर यहीं पर कांग्रेस पार्टी होती तो गोदी मीडिया क्या करता? अभी विपक्ष ने एक हफ्ता लिया होता तो मुख्यमंत्री चुनने में तो मीडिया यहां पर चिल्ला चिल्ला कर कर बवाल कर देता, लेकिन बीजेपी मुख्यमंत्री नहीं चुन पा रही है तो अब गोदी मीडिया चुप बैठी है और यहां पर इसे बीजेपी का मास्टर स्ट्रोक बता रही है। यही है दोस्तों गोदी मीडिया। और यहां पर Rahul Gandhi ने ले लिया है गोदी मीडिया को निशाने पर। तो वहीं जो अगली अपडेट आ रही है वो बेहद ही बड़ी है खबर। सीएम बनते ही रेवंत रेड्डी एक्शन में नजर आ रहे हैं। तेलंगाना में छह गारंटी कांग्रेस की सरकार ने लागू कर दी है। जी हां दोस्तों, महिलाओं को हर महीने ढाई हजार रुपए और पांच सौ रुपए में गैस सिलेंडर, इसके साथ ही यहां पर मुफ्त यात्रा दी जाएगी बसों में। इसके साथ ही दोस्तों और भी जितने वादे किए थे उसके तहत 200 यूनिट बिजली यहां पर फ्री दी जाएगी और बुजुर्गों और कमजोर वर्गों के लोगों को चार हजार रुपए की पेंशन दी जाएगी। छात्रों को पांच लाख की यहां पर सहायता, इसका उपयोग वे कॉलेज की फीस जमा करने में कर सकेंगे। ऐसे यहां पर और भी तमाम वादे हैं, लेकिन कुछ छह गारंटियां थी जो यहां पर कांग्रेस की सरकार बनते ही लागू हो चुकी हैं। ये यहां पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार थे दोस्तों जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, ज्यादा से ज्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में। और चैनल पर रहे तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।